लग्षा गालाएचे मराटा आरक्षणाची केसली ते चंद्रकांदादा तेचात लक्षा गालाएचे तेमले उठेतरी सरकारला देखील करने ही या केसे सशे आसता है कि जेचा मुदे ओंग स्पोर्ट डिक्सिजन्स गयावे लगता अनेक विला त्यात काईदेचे सब्सक्राइब करने की परमिशन दी थी और उसमें कहा था कि पिटिशन के आउटकम को सब्जेक्टिव रहते हुए OBC के जगह का रिजर्वेशन रहेगा उसके बाद 15 मैने हो गए और कल के रिजर्वेशन में उन्होंने ये सारी सीटे रद कर दी चुनाव सारे निरस्त कर दिये और वापिस ओपन चुनाव करो करके बोलाए और इतना ही नहीं तो आगे में इस रिजर्वेशन के उपर एक प्रश्ण चिन्न तयार हुआ और विशेश रुप से शेडूल डेरिया में तो OBC के लिए कोई रिजर्वेशन ही नहीं रहेगा इस प्रकार का इंदिरना है इसमें मूल रूप से सरकार ने 15 मैने पहले जो निरने आया था उस निरने में जिस प्रकार से कमिशन बनाने को कह था वो कमिशन तयार नहीं किया एंपिरिकल डाटा तयार नहीं किया और सरकार ने कंसीड कर दिया और एक एफिडेविट में कह दिया कि हां 50% से उपर गया लेकिन क्यों गया है इसका जेस्टिफिकेशन नहीं दिया और इसके कारण आज OBC के रिजर्वेशन के उपर एक प सबयोनी चीजिए मूल रूप से हमने मराठा आरक्षन जो दिया है उसमें इंदिरा सहानी के केस में 50% से उपर जाने के लिए जो टेस्ट कई यह हुथ तेस्ट को जिस्टिफाई करके हमने वो दिया है हमारी अप्यक्शन यही थी कि यहांपर वही सरकार ने इसमें कना ची यह था जब 50% से उपर की बात आई तो उस समय सरकार ने यही करनी क्या आवशकता थी क्योंकि सुप्रीम कोट ने इंदिरा सानी जज्जमेंट में बहुत स्पष्ट रूप से कहा है कि शेडूल डेरिया है तो वहाँ पर हो इसकता है अब अगर यह सारी बाते सामने आती तो मुझे लगता है कि कही ना कई यह मामले का कुछ ना कुछ असर तो उसके उपर आएगा लेकिन पूरा असर आएगा सो मुझे लगता नहीं अधिशे गंभी रच्शा परकार सा घुटाला समूरा लेला है मी दिखिल त्यास अंदर बात ले बात में वासले तेची माइती मी दिखिल मिराठा आरक्षणा वरून भाजपा अकरमग जालेला है त्या पठवड़ा उबेसी आरक्षणा संदर्भात सुधा विधान सभे मधे मुद्धा देवेंद्र फडणवी सानी माणला आत्ता विधान भवन परिसरा मधून प्रतिक्रिया ये थोती विरोधी पक्षणा ते देवेंद्र फडणवी सेंची मिराठा आरक्षणा विशईस ते बोलोत होते रेट पिटीशना दाखल करने विशई वक्तव यतनी केलेला है नाना पटोले यानी भारत रतन चा मागणी संदर्भात आस पश्टी करन केले त्यानी असस पश्ट केले की सावर करानना भारत रतन देणयाची मागणी ही शिवसनेची आहे भाजपलचे नेते आमदार सुधिर मुनगंटी बार आपला सोबत है सुधिर्भाव आज भारात रतना देन्या संदर्भात लाज ये वक्तव्य समुरालाई नाना पटोले यांचा काय सांगाल यावर तुमची पहली प्रतिक्रिया कि मागनी महारास्त्राचा सावर करानुवर मिस्तिम श्रग्धा प्रेम करना रहा सरवान चिया है इमागनी जगा मदे स्वातंत्रवीर सावर कर यांचा आदर करना रहा निस्वार्थ भावने नी सावर करना रहा प्रेम करना रहा सारे जन्ती चिया पांग्रेस अकीश है ग्रुना ये वासा वर्तन के सावरकरां चा संदरबा मदे पांग्रेस सा है तैनली जी पुस्तिका काड़ गजी ते पुस्तिके मदे इतके निंद निय अशा शब्दा था उपयोग क्या दा हाँ अब जो नाना भाव पटोगे है सांगेत गा आद में मनात विचार केगा कि इंदर दे समराथ स्वर्गी या शिवसेना प्रमुग बादा साहिब ठाकर जी अस्ते तो या एका वक्त अव्यावर प्यानी काई भाश्य के अगर अस्त अपन्या शद्दे में बादा साहिब अतिशे निकृष्ट शब्दा निम्ना शब्दा शब्दा वापर केगा इंदर दे समराथ भाश्य थाकर नी हता दोड़ा गिवून त्या मनिशंकर अयर्चा प्रतिकात्म स्थेचुगा माँगा अता प्रश्ने होड़ा से ये खरत विदान्समें जमां शक्क्या से किते म अमी विचार हैं कि आमीतर या मुद्यावर्शिव सेने दा मदद करने सटी तयागा तानी एक तराव कराव अविदान सबे मोदे असा मनुन सालनार में कि केनरा कडे प्रस्ताव मान्य देवेंद्र जीनी पाठोगा अपने अशा प्रसंगा जमा असा वातावरन संश्यात सब्सक्राई या संश्यात दुका आस्ता ना महारास्त आमधे अतिशे सूस्पष्ट पने मान्य मुख्यमंत्रेनी एक प्रस्ताव मान्य देवेंद्र आगे आग हैं था प्रस्तावा अपन मंजूर करुन पाठोगा अशा अता स्पष्टी करन देन्याँच नाना पो टोल प्रश्ण उपस्ट चाहे महाविकास आगाडी मधें पड़ असस पष्ट पने सांगना कि कॉंग्रेस ने या दोगान ना भारत रत्न द्यावा अशी मागणी केलिये और शावर करान ना भारत रत्न देनेची मागणी आमची नाई है मंग अशीष जिन नी जो उस परश्ण उपस्ट केला कि मुख्य मंत्रा नी जे पत्र पठलोते तैंसा वो यक्तिक होतागा हाँ ही खरे महद्वाचा मुद्दा है नहीं है या मुख्य मंत्री मोदे नी पत्र पाठलोते तस नहीं है पत्र देवेनर बढ़न वी सांचे तुनी पत्र आट्रा नी कुनिस्ते या मुख्य मंत्र नी जो उस उन पत्र में पत्र होतागा है प्रस्ताव मांदावा मुख्य मंत्र आने त्याला पाठिमबा भाजप देल मंजेच अधिक सपष्टता हो शकेल एक छोटा सा ब्रेक गे हुई आई थे पहाफ़क्त यूजटी इन्डोकुमात